हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार, जय हिंद, राधे राधे। स्वागत है आपका Unacademy Indradhanush SSC YouTube channel पे दोस्तों। तो जैसा कि आपको पता है, रोज सुबह 10 बजे आप हमारे साथ जुड़ते हो रोहित सर के साथ, जहां आप देख रहे हो दोस्तों SSC CGL mains 2022। तो आज फिर से हम लोग देखने वाले हैं मध्यकालीन इतिहास में, medieval history में खिलजी डायनेस्टी का पार्ट टू। I am audible? मेरी आवाज आ रही है क्या? मध्यकालीन इतिहास में, medieval history में खिलजी डायनेस्टी का पार्ट। I am audible? चलिए तो देखते हैं दोस्तों आज। एक्चुअली देखो लेट नहीं होता यार, कुछ टेक्निकल हो जाती है, इस कारण से एक आध मिनट लेट हो जाते हैं। तो क्या मैं भरपाई नहीं करता हूं बताओ, है ना? आवाज क्लियर है? चलिए देखते हैं, शुरुआत करते हैं। तो कल हम लोगों ने खिलजी डायनेस्टी में काफी कुछ नए क्वेश्चन, अपडेटेड क्वेश्चन देखे, और खासकर अलाउद्दीन खिलजी के बारे में पूरा डिटेल इंफॉर्मेशन, है ना। नमस्कार नमस्कार नितेश पांडा साहब, अदिति, पवन, निशांत। चलिए तो आज हम उसी श्रृंखला को आगे बढ़ाएंगे और देखेंगे पार्ट टू। लेकिन क्लास शुरू करने से पहले आपके लिए और बहुत बड़ी खुशखबरी दोस्तों। खुशखबरी क्या है कि जो Unacademy SSC लाइव चैनल है ना, अब से क्लास उस पर चला करेंगी। उस क्लास की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी, ठीक है। कल शाम वाले क्लास में बहुत चालान कटा अंश, वो तो शुरुआत था, वो तो केवल झलकियां है, क्योंकि आप वही सब सवाल पढ़ते हो जो आपको आता है, वो सवाल आप देखते नहीं हो जो एग्जाम ओरिएंटेड है। अगर मैं गलत हूं तो जरा बताना कमेंट बॉक्स में, ठीक है। चलिए, और रेगुलर आप पांच बजकर पंद्रह मिनट पे जुड़िए हमारे साथ, कहां पे दोस्तों, तो Unacademy पे। और Unacademy पे बहुत जल्द आपको सुबह दस बजे वाली क्लास भी दिखेगी, और ऑन मंडे से नौ बजे करंट अफेयर्स। तो सर करंट अफेयर कहां पे? Unacademy Live SSC पे, ठीक है, याद रखना बिल्कुल। चलिए, और बारह जनवरी से दोस्तों नया बैच शुरू हो रहा है सीएचएसएल का। मेरी टाइमिंग साढ़े ग्यारह बजे है, तो आप ज्वाइन करिए और उसका फायदा उठाइए, मजा लीजिए। जहां दो हज़ार तेईस में दस परसेंट नहीं, बीस परसेंट नहीं, पूरा का पूरा तेईस परसेंट आपको Unacademy ऑफर कर रही है अभी, है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर वन दोस्तों बहुत आसान। मदुरई तक सफलतापूर्वक बढ़ने वाला दिल्ली का जनरल कौन था? Khizr Khan, Mohammad Ghori, Malik Kafur, Alauddin Khilji. Question number एक। चलिए जल्दी डू इट फास्ट. तो who was the Delhi general who successfully marched up to Madurai? Khizr Khan, Mohammad Ghori, Malik Kafur, Alauddin Khilji, क्या निकल कर आएगा? सी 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 सी। अच्छा ये बताओ अलाउद्दीन खिलजी वाई क्यों नहीं? अलाउद्दीन खिलजी क्यों नहीं होगा? मेरा कट गया पहले ही। अलाउद्दीन खिलजी क्यों नहीं होगा? आप क्यों लगा रहे हो ऑप्शन नंबर सी, ये बता दो मुझे। जय श्री महाकाल ऋषभ, ये ठीक है कि आप अपने ओरिजिनल आईडी से आते हो, ये अच्छा लगता है ना, जाना पहचाना लगता है। तो दोस्तों इसलिए ना, क्योंकि यहां पर आपको क्या पूछा है, दिल्ली का जनरल, जनरल दैट मीन्स सेनापति। अगर पूछता रूलर, शासक पूछता, रूलर पूछता दोस्तों, तो हम अलाउद्दीन खिलजी लगाते। क्लियर है? अलाउद्दीन खिलजी लगाते। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग, बात समझ में आ रहा है? तो Malik Kafur is known as, Malik Kafur को दोस्तों हम लोग किस नाम से, हजार दिनारी के नाम से जानते हैं, हजार दिनारी के नाम से जानते हैं। क्यों सर? क्योंकि मलिक काफूर को हजार दिनार में खरीदा गया था दोस्तों। और एक बात और समझ लीजिए कि Malik Kafur was a third gender, third gender यानी न्यूट्रल था वो, जिसे हम कहते हैं आज की भाषा में छक्का बोलते हैं ना, हिजड़ा था वो, है ना, थर्ड जेंडर था वो, ठीक है। और एक चीज और समझिएगा कि सर जो दक्षिण भारत, जो दक्षिण भारत पे आक्रमण हुआ है, दक्षिण भारत पर जो आक्रमण हुआ दोस्तों अलाउद्दीन खिलजी का, तो किसके मदद से सर? मलिक काफूर के मदद से, मलिक काफूर के मदद से, याद रखिएगा, मलिक काफूर के मदद से। Good morning, good morning, Malik Kafur के मदद से, ठीक है। चलिए आगे देखिए, तूतिए हिंद अमीर खुसरो का जन्म कहां हुआ था? Patli, Patti, Patiali, Patiala. Question number two. Good morning, good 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 morning, good morning. चलिए, तो तूतिए Hind Amir Khusro was born in Patli, Patti, Patiali, Patiala. Question number दो। C UP C UP C UP. अच्छा ये बताओ, ठीक है आप कह रहे हो सर ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट है, मैं आपके साथ हूं, लेकिन ये उत्तर प्रदेश में किस डिस्ट्रिक्ट में है? यूपी के किस डिस्ट्रिक्ट में बताइए, यूपी के किस डिस्ट्रिक्ट में? चलो बताओ जरा सा।
यूपी के एटा डिस्ट्रिक्ट, यूपी के एटा डिस्ट्रिक्ट में अमीर खुसरो का जन्म हुआ था दोस्तों। एक चीज और याद रखिएगा कि अमीर खुसरो भारत में तबला और सितार का इन्वेंटर, सितार का आविष्कारक, खड़ी बोली का आविष्कारक, मैं मेंशन कर ही देता हूं किसका, तो सर खड़ी बोली का आविष्कारक, खड़ी बोली का आविष्कारक है ना, ये याद रखिएगा। तबला और सितार का आविष्कारक, तबला और सितार का आविष्कारक, और किसका आविष्कारक था बता सकते हो क्या, है ना? नूह सिपेर, फुतू, ये सब पढ़ा दिया मैंने कल ही, किसने कौन कौन सी किताबें लिखी है, इसने कौन कौन सी बुक्स लिखी है, बताओ। कल बताया नहीं बताया? सब तो बताया कल, ठीक है। आ जाओ आगे देखो, तो अमीर खुसरो का जन्म कब हुआ यह आप देख लो कि सर बारह सौ तिरपन ईस्वी में एटा उत्तर प्रदेश के पटियाली में। वे मध्य एशिया की किस जाति से थे? तो लाचन जाति से थे, तुर्क सैफुद्दीन के पुत्र। एक्चुअली क्या है ना कि ये मध्य एशिया के जो थे, भारत क्यों आए? मंगोल इनके पिता को बहुत सता रहे थे, बहुत परेशान थे, इसलिए ये भारत आए। और अमीर खुसरो की माता दौलत नाज हिंदू राजपूत थी। उन्होंने, अब एक चीज मैंने आपको कल ही बताया दोस्तों कि ये कम से कम आठ राजाओं के शासन को देखा, लेकिन नहीं, ये ग्यारह सुल्तानों के साथ उत्थान पतन को देखा। ये तीन राजवंश, गुलाम वंश, खिलजी वंश और तुगलक, तीन राजवंशों का शासन को देखा और ग्यारह सुल्तानों का उत्थान पतन अपनी आंखों से देखा है, है ना। ठीक है, आ रही बात समझ में? किस जाति से, ये याद रखिएगा, लाचन जाति। ये कई बार पूछा है पेपर में, कई बार पेपर में पूछता है कि किस जाति से थे, ये लाचन जाति से थे। हमें लगता है बहुत सारे बच्चे नहीं जानते होंगे, ये कई बार पूछा गया है कि अमीर खुसरो किस जाति से थे, लाचन जाति से थे। कहां से आए थे वो? तो उनके पिता तुर्क सैफुद्दीन के पुत्र थे ये। ठीक है, अलाउद्दीन खिलजी के दरबारी कवि, बिल्कुल करेक्ट है आप, हंड्रेड परसेंट। ठीक है, चलो आगे देखो नेक्स्ट, किसकी रचना अमीर खुसरो ने नहीं की थी? तारीख अलाई, खजाइन उल फुतूह, तुगलकनामा, ताजुल मासिर। क्वेश्चन नंबर तीन। चलिए जल्दी बताओ, जो क्वेश्चन आप नहीं पढ़े होंगे वो क्वेश्चन मैं पढ़ाऊंगा, क्योंकि ये सब पेपर में पूछे गए सवाल हैं।
क्या निकल कर आएगा जवाब? B D B D B D. तो which of the following was not composed by Amir Khusro? किसकी रचना अमीर खुसरो ने नहीं की थी? जो सी लगा रहे हैं बिल्कुल गलत है, इसलिए मेरे दोस्तों, क्योंकि अभी मैंने आपको बताया कि अमीर खुसरो ने किसके राजवंश को देखा, तो सर स्लेव को देखा, गुलाम राजवंश को देखा, खिलजी को देखा और तुगलक को देखा, तुगलक को देखा। तो मेरे लाल, मेरे पीले, मेरे काले नीले, जब तुगलक को देखा तो तुगलक नामा तो लिखा ही होगा, तुगलक नामा तो लिखा ही होगा। क्या निकल कर आएगा सर? ताजुल मासिर। ताजुल मासिर किसने लिखा है ताजुल मासिर, जरा बताइए कमेंट बॉक्स में। तो आप देख सकते हो ताजुल मासिर पुस्तक हसन निजामी के द्वारा लिखा गया है। किसके द्वारा? हसन निजामी के द्वारा। और इस पुस्तक में, ताजुल मासिर पुस्तक में मोहम्मद गोरी के भारत आक्रमण के समय की घटनाओं का वर्णन मिलता है, है ना। हसन निजामी, ठीक है, क्लियर है, आधी बातें समझ में। तो मोहम्मद गोरी का जो आक्रमण भारत में कई सारा हुआ दोस्तों, 1175 में मुल्तान, 1178 में गुजरात, ग्यारह सौ इक्यानवे में तराइन, ग्यारह सौ बानवे में तराइन, ग्यारह सौ चौरानवे में चंदावर, ग्यारह सौ चौरानवे में चंदावर, जिसमें से ये जीता, ये हारा, ये हारा, ये जीता, ये जीता, है ना, ठीक है, याद रखिएगा बिल्कुल। चलिए आगे देखिए, विंध्याचल की पहाड़ियों को पार करने वाला प्रथम तुर्क सुल्तान कौन था? Balban, Iltutmish, Alauddin Khilji, Firoz Shah Tughlaq. Question number चार। चलो, the first Turk sultan to cross the hills of Vindhyachal, question number चार। चलिए बताइए क्या होगा। विंध्याचल को पार की पहाड़ियों को पार करने वाला पहला तुर्क सुल्तान कौन है? तो आपको याद रखनी चाहिए दोस्तों कि सर अलाउद्दीन खिलजी पहला शासक है, अलाउद्दीन खिलजी, जिसने दक्षिण भारत पर आक्रमण किया, दक्षिण भारत पर अटैक किया, आक्रमण किया। अब आप मुझे यह बताइए कि जब दक्षिण भारत पर यह आक्रमण किया तो उत्तर भारत से जब दक्षिण भारत जाएंगे तो क्या बिना विंध्याचल की पहाड़ियों को पार किए हुए जा सकते हैं क्या? कतई नहीं। जब तक हम विंध्याचल की पहाड़ियों को पार नहीं करेंगे तब तक हम दक्षिण भारत नहीं जाएंगे। तो क्वेश्चन सीधा नहीं पूछा, क्या पूछ दिया कि विंध्याचल की पहाड़ियों को पार करने वाला प्रथम तुर्क सुल्तान कौन है, है ना। बात समझ में आ रहा है?
थर्ड तराइन कब हुआ था यह बताओ। अंश 1215 में, क्योंकि विंध्याचल पर्वत ना भारत को दो भागों में डिवाइड करता है, नॉर्थ इंडिया और साउथ इंडिया, ठीक है, याद रखना बिल्कुल। चलिए आगे देखिए, अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण के समय वारंगल पर किस राजवंश का शासन था? चोल, चालुक्य, काकतीय, यादव। क्वेश्चन नंबर पांच। चलिए बताइए, बताओ जल्दी बताओ, रिवीजन करो, नहीं रिवीजन करोगे तो कहानी पता है ना, History ज्योग्राफी बेवफा, दिन पढ़े तो रात सफा, रात पढ़े तो दिन सफा, बेवफा निकल जाएंगी। रिवीजन करिए। तो दोस्तों आसान सवाल है, कैसे आसान सवाल है ये देखो सर, यादव ये कहा देवगिरी, काकतीय जो वारंगल, आज हम तेलंगाना को जानते हैं, तेलंगाना है ना, क्या ये तेलंगाना। तो परसों पढ़ाया मैंने तराइन का तीसरा युद्ध, आज साफ हो गया, भूल गए आज, ठीक है, बात समझ में आई? तो याद रखिएगा बिल्कुल, काकतीय तेलंगाना, ठीक है। एक सवाल और बनेगा, देखो अभी विकास ने कह दिया रामप्पा टेंपल तेलंगाना में है, तो उस रामप्पा टेंपल का निर्माण अभी काकतीय वंश ने किया था, याद रखिएगा रामप्पा टेंपल का भी। चलिए आगे देखिए, किस मध्यकालीन शासक ने सार्वजनिक वितरण प्रणाली प्रारंभ की थी? बलबन ने, अलाउद्दीन खिलजी ने, फिरोज शाह तुगलक ने, मोहम्मद बिन तुगलक ने। क्वेश्चन नंबर सिक्स, चलिए बताओ क्या होगा, सोच के जवाब देना, यह मत सोचना कि खिलजी डायनेस्टी पढ़ा रहे हैं तो सारा जवाब अलाउद्दीन खिलजी ही होगा, और यह भी मत सोचना कि रोहित सर कह रहे हैं तो सर उनके बाद उनकी बात मान लूं। भाई मैं मैं बिल्कुल नहीं जानता, मैं केवल क्वेश्चन आपको दिखा रहा हूं, क्वेश्चन गलत करोगे सही करोगे इसके बाद मैं समझाऊंगा आपको, इसलिए मेरे पे भरोसा मत करना, ठीक है सर। आप खुद सोचिए कि अलाउद्दीन खिलजी ने सारे लगभग दिल्ली के आसपास सारे वस्तुओं का जो प्राइस था, सारे वस्तुओं का जो प्राइस है वो फिक्स कर दिया, फिक्स कर दिया ना। तो भाई पीडीएस सिस्टम में जो सार्वजनिक वितरण प्रणाली है, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में प्राइस फिक्स ही तो रहता है, है ना, प्राइस फिक्स ही तो रहता है। तो शुरुआत अलाउद्दीन खिलजी ने की और इसके बाद ये जबरदस्त तरीके से बढ़ा था फिरोज शाह तुगलक के समय में, फिरोज शाह तुगलक के समय में, है ना। गलत करा दिया भाई, मैं क्यों गलत कराऊँगा? मैंने क्या कहा, मैंने आपको हिंट दिया कि अलाउद्दीन खिलजी, जब खिलजी डायनेस्टी पढ़ रहे हैं तो ये मत सोचना कि सारा जवाब अलाउद्दीन खिलजी होगा, तो आप खुद से सोचते, आईक्यू लगाते, मैं क्यों गलत कराऊँगा बताओ। ठीक है, चलो आ जाओ। अब देखो, अलाउद्दीन खिलजी ने सार्वजनिक वितरण प्रणाली प्रारंभ की थी, जिसे हम बाजार नियंत्रण प्रणाली भी कहते हैं। अभी मैंने समझाया ना, बाजार नियंत्रण प्रणाली भी कहा। अलाउद्दीन खिलजी ने कीमतों पर नियंत्रण करने के लिए दोस्तों मलिक कबूल को सहना या बाजार अधीक्षक नियुक्त किया था। सहना या मंडी कल हम लोगों ने पढ़ा, सहना ये मंडी कल हम लोगों ने पढ़ा, जिसके नेतृत्व में बाजार में कीमतें तय की गई और इस मूल्य पर व्यापारी अपना माल बेचने के लिए विवश थे, है ना। ठीक है, समझ गए? याद रखिएगा, सहना मंडी क्या है, बाजार अधीक्षक है, याद रखना। आ जाओ नेक्स्ट। दीवान मुस्तखराज का संबंध किससे था? न्याय, भू राजस्व, दान, बाजार। क्वेश्चन नंबर सात। With whom was Diwan Mustakhraj related? Justice, land revenue, charity, market. Question number सात। चलिए, कोई बात नहीं, सब सारा इलाज यहीं पे है। तो दीवान मुस्तखराज की बात करें दोस्तों तो ये लैंड रेवेन्यू से था और अलाउद्दीन खिलजी ने इसे, अलाउद्दीन खिलजी ने इसे शुरुआत की थी। क्या था? लैंड रेवेन्यू, है ना, भू राजस्व से संबंधित था दोस्तों। दिल्ली सल्तनत का पहला सुल्तान जिसने किसानों के साथ प्रत्यक्ष संबंध स्थापित किए, फिरोज शाह तुगलक, अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद बिन तुगलक, सिकंदर लोदी। क्वेश्चन नंबर आठ। The first sultan of Delhi Sultanate who established direct relations with the farmers. Question number आठ। चलिए, कहीं ऐसा तो नहीं कि मोहम्मद बिन तुगलक होगा, क्योंकि इसने दीवाने कोही, दीवाने कोही लाया था, जो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट था, जो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट था, क्या ऐसा था क्या? मोहम्मद बिन तुगलक है क्या? नहीं ना, वो बाद में आएगा, क्योंकि अलाउद्दीन खिलजी के समय दोस्तों अलाउद्दीन खिलजी ने किसानों से डायरेक्ट रिलेशन स्थापित किया और 50% लैंड रेवेन्यू जो टैक्स है वो फिक्स कर दिया। कहां पे? तो दोआब एरिया में। कहां पे? दोआब एरिया में। कहां पे? दोआब एरिया में। किसानों से प्रत्यक्ष संबंध अलाउद्दीन खिलजी, ठीक है, याद रहेगा। दीवाने कोही, क्योंकि अलाउद्दीन खिलजी के बाद आपको मोहम्मद बिन तुगलक दिखेगा दोस्तों, एमबीटी दिखेगा। तो पहले डायरेक्ट रिलेशन किसने? अलाउद्दीन खिलजी ने शुरू की थी, अलाउद्दीन खिलजी ने शुरू की थी। कोई कंफ्यूजन मन में, शंका, इफ बट मगर अगर हो तो बताओ फिर। सही है, बढ़ जाएंगे फिर। चलिए, भारत में प्रथम अवशिष्ट गुंबद निम्नांकित में प्राप्त किया गया सुल्तान फिरोज का मदरसा, अलाई दरवाजा, बलबन का मकबरा, ढाई दिन का झोपड़ा। क्वेश्चन नंबर 9। चलिए बताइए, चलो बताओ। The first residual real dome in India is found in the following, क्या निकल कर आएगा? अरे बताओ ना, अलाई दरवाजा जो अलाउद्दीन खिलजी ने बनाया दिल्ली में, दिल्ली में, फिर सीरी का फोर्ट भी बनाया दिल्ली में, और दिल्ली में हजार खंभों वाला महल भी बनाया था दोस्तों, हजार खंभों वाला महल भी बनाया था, याद रखिएगा, हजार खंभों वाला महल भी बनाया था इसने। कहां पे? दिल्ली में। कहां? दिल्ली में कहां? तो कुतुब कॉम्प्लेक्स में, जहां पर कुतुब मीनार है, जहां पर लौह स्तंभ है, जहां पर अलाउद्दीन खिलजी का मकबरा है, जहां पर इल्तुतमिश का मकबरा है, याद रखिएगा, ठीक है। और ढाई दिन का झोपड़ा की बात करें तो यह अजमेर में है केवल, ये अजमेर में है। ये कहां है? अजमेर में, ये अजमेर में, याद रखिएगा, ठीक है। 1306 ईस्वी में, 1306 ईस्वी सन के बाद अलाउद्दीन खिलजी के समय में दिल्ली के सुल्तान और मंगोलों के बीच जो सीमा है वो कहां थी? रावी नदी, व्यास नदी, सिंधु नदी, सतलज नदी। क्वेश्चन नंबर 10, What was the boundary between the Sultan of Delhi and the Mongols during the time of Alauddin Khilji after 1306 AD? Question number 10। चलिए, रावी नदी, क्या बात है। राहुल कह रहे हैं सिंधु। रावी, किस खुशे में रावी लगा दी है? किस खुशे में रावी लगा दी है भाई? इंडस सिंधु नदी को ही बाउंड्री माना गया था कि भाई साहब आपने बहुत आक्रमण किए मेरे ऊपर, 50 से ऊपर आक्रमण हुआ है, तो अब हम डिसाइड कर लेते हैं सिंधु नदी के उधर आप रहिए, सिंधु नदी के इधर हम रहे। ठीक है, याद रहेगा, सिंधु नदी याद रखिएगा, सिंधु नदी है ना। वे दो वंशज कौन थे जिन्होंने खिलजी शासकों में तत्काल पहले और बाद में शासन किया था? गुलाम लोदी, सैयद लोदी, गुलाम तुगलक, तुगलक और लोदी। क्वेश्चन नंबर 11। चलिए ऋषभ कहां पढ़ लिया भाई, है ना, बताओ क्या होगा? अरे इतने आसान सवाल है, बता तो दो, इतने इजी सवाल गलती करोगे। स्लेव और Tughlaq, option number C, option number C. ए गुल खिलतू सैलो में, ए गुल खिलतू सैलो में, है ना। तो भैया गुलाम 1 नंबर, 2 नंबर, 3 नंबर, क्या बोला? खिलजी के पहले, खिलजी के बाद, निकाल लो। खिलजी के पहले, खिलजी के बाद, यही तो था कहानी। ठीक है। अलाउद्दीन खिलजी की मृत्यु किस रोग के कारण हुई थी? मजा आएगा, बताओ। पांडु रोग, जलोदर रोग, कर्क रोग, सिरोसिस रोग। क्वेश्चन नंबर 12। चलिए, due to which disease Alauddin Khilji gone, चला गया। अलाउद्दीन खिलजी की मृत्यु किस रोग के कारण हुआ था? शिशिर बी कह रहे हैं, और इस सब भी B, Sweety Singh Chauhan B, miss B, Pandu रोग, स्किप। देखो एक चीज समझिएगा, अब सिरोसिस है, ये लीवर की बीमारी है, बहुत ज्यादा सिरोसिस है ना, लीवर से रिलेटेड है। पांडु रोग, पीलिया, जॉन्डिस लिखा हुआ जॉन्डिस इंग्लिश में। तो आपको याद होगा प्राचीन भारत में बिंबिसार ने अपने एक डॉक्टर जीवक को भेजा था, कहां? उज्जैन, जो चंड प्रद्योत का इलाज करने के लिए, उसको पांडु रोग हुआ था। याद आया कुछ? याद आया? तो जलोदर रोग। अब सर ये रोग क्या है? इस रोग में ना पेट में के निचले भाग में पानी भर जाता है और फिर धीरे धीरे है ना। अब ये देखो जो डेट है ना, कहीं 2 जनवरी लिखता है, कहीं 4 जनवरी लिखता है, कहीं 5 जनवरी लिखता है, तो डेट पर मत जाइएगा। 1316 को जलोदर रोग से ग्रसित अलाउद्दीन खिलजी की मृत्यु हो गई। एसाइटिस या जलोदर एक ऐसी समस्या है जिसमें पेट में पानी या लिक्विड जमा हो जाता है और पेट में पानी खाली जगह जमा होता है। अगर पेट में जमा लिक्विड ज्यादा मात्रा में हो तो यह स्थिति दर्दनाक हो सकती है, जिससे रोगी को प्रॉब्लम हो जाता है। ठीक है, क्लियर है? क्लियर है ना? चलिए आगे देखिए, कौन अलाउद्दीन खिलजी का पुत्र नहीं था दोस्तों? खिजर खान, शिहाबुद्दीन उमर, कुतुबुद्दीन मुबारक शाह, मसूद शाह। क्वेश्चन नंबर तेरह, थर्टीन, बताओ क्या होगा? तो सर अलाउद्दीन खिलजी का पुत्र कौन नहीं था? मसूद शाह। खिजर खान आपको याद होगा, खिजर खान के नाम पर खिजराबाद रखा था। खिजराबाद किसका? चित्तौड़ का नाम, चित्तौड़ का नाम दोस्तों। मुबारक शाह लास्ट अंतिम रूलर जिसने खलीफा की उपाधि ली, खलीफा की उपाधि ली, और शिहाबुद्दीन उमर दूसरा बच्चा। तो डी नहीं होगा, याद रखिएगा। क्या होगा? डी नहीं होगा, याद रखिएगा। ठीक है, नासिरुद्दीन खुसरो शाह ने निम्नलिखित में से कौन सी उपाधि धारण की थी? उलूग खां, खाने खाना, पैगंबर का सेनापति, Tajul Mulk. Question number 14, which of the following titles was assumed by Nasiruddin Khusro Shah? Question number 14, बताओ। उलूग खां, क्या बात है, बहुत शानदार। आपको पता होना चाहिए कि उलूग खां ये टाइटल दिया गया था बलबन को। किसने दिया था? खुसरो शाह नहीं, नासिरुद्दीन महमूद, नासिरुद्दीन महमूद ने। भाई क्यों भूलते हो, पढ़ा चुके हैं, क्यों भूलते हो, बता तो चुके हैं ये, क्यों भूलते हो? तो पैग-, पैगंबर का सेनापति खुद को मान लिया था ये, जो दामाद था, बिल्कुल करेक्ट है ना। तो सोचिए, गलत मत लगाइए, ऑप्शन को पढ़िए, सोचिए, है ना। खाने खाना की बात करें, ये मुगल काल का है, अब्दुल रहीम खाने खाना, अब्दुल रहीम को उपाधि दी गई थी खाने खाना की, ठीक है।
खिलजी वंश के अंतिम शासक नासिरुद्दीन खुसरो शाह की हत्या किसने की? एनुल मुल्क मुल्तानी, वहीउद्दीन, मोहम्मद जूना खां या गाजी मलिक? क्वेश्चन नंबर पंद्रह, फिफ्टीन। चलिए, हाँ, बाबर नामक, बाबर नामक अनुवाद नहीं, तुजुके बाबरी का अनुवाद, ठीक है। तो क्या होगा दोस्तों, आसान सवाल है ये। गाजी मलिक, जो कौन, गाजी मलिक के नाम से गद्दी पर बैठा कौन? गयासुद्दीन तुगलक, गयासुद्दीन तुगलक। क्योंकि कल तुगलक की बारी है, कल तुगलक की बारी है, और फिर एक दिन पूरा medieval history से करीब दो ढाई सौ सवाल रिवीजन करवा देंगे। क्या कहते हो? केवल दिल्ली सल्तनत रैपिड फायर मोड में। तो देख लो, रोज चालीस चालीस कर रहे हैं, कितने सवाल हो जाएंगे, क्वेश्चन आंसर क्वेश्चन आंसर चलते जाएगा, रिवीजन भी हो जाएगा आपका, ठीक है, याद रखना बिल्कुल। पूरा दिल्ली सल्तनत रिवीजन एक क्लास में। दिल्ली सुल्तानों के शासनकाल में बंदगान एक खास किसे निर्दिष्ट करता है? शाही गुलाम, भटियारा, डाकवाहक, राज्य अस्तबल के पहरेदार। क्वेश्चन नंबर सोलह। चलिए क्या होगा? शाही गुलाम। अरे बंदगान खास यानी दीवाने बंदगान, आपको याद होगा दोस्तों, फिरोज तुगलक के समय, फिरोज तुगलक के समय, फिरोज तुगलक के समय, ठीक है, शाही गुलाम याद रखिएगा। निम्नलिखित फारसी के कवियों में से किसे भारत का सादी कहा जाता है? अमीर खुसरो, अमीर हसन, शेख अबुल फैजी, हुसैन सनाई। क्वेश्चन नंबर सत्रह, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, चलो बताओ। खुसरो, खुसरो, अमीर खुसरो, अमीर खुसरो, अमीर खुसरो, अमीर खुसरो, क्या बात है, अति उत्तम, शानदार, जबरदस्त, जिंदाबाद, लेकिन जवाब गलत। अमीर खुसरो को भारत का तोता कहा गया। तो यह हाल रहा तो सारा धान एक ही पसेरी बेचोगे, सब धान बउआ एक ही पसेरी। कुछ धान जो मान लो परमल है ना, वो अलग है, तो कौन है? अमीर हसन दोस्तों। अमीर हसन बलबन के काल का प्रसिद्ध विद्वान था। अमीर हसन किसके समय का? तो बलबन के काल का प्रसिद्ध विद्वान था। फवायद उल फवाद इनके द्वारा लिखी गई किताब फवायद उल फवाद इनकी प्रसिद्ध कृति है। अमीर हसन पूरा नाम देखो, ए देहलवी, उच्च कोटि का गजल रचयिता था। इन्हें भारत का सादी कहा जाता है। इन्होंने बलबन के राजस्व सिद्धांत की दो मुख्य विशेषताएं बताई। कहा सुल्तान का पद ईश्वर के द्वारा प्रदान किया गया और दूसरा सुल्तान का निरंकुश होना आवश्यक है। ठीक है, क्लियर है ना? निम्नलिखित में से बलबन के काल में विद्रोह करने वाला बंगाल का गवर्नर कौन था? अली मर्दान खां, तुगरिल खां, बुगरा खां, उपरोक्त में से कोई नहीं। सवाल पूछे गए सवाल है ये SSC में। बताइए क्वेश्चन नंबर अठारह, जल्दी क्या होगा? अरे तुगरिल खां कौन है? बंगाल का गवर्नर तुगरिल खां था। कौन था? तुगरिल खां था। ठीक है, किस सुल्तान ने सीमा विस्तार की नीति नहीं अपनाई? Which Sultanate ruler did not adopt the policy of expansion of boundaries? Balban, Iltutmish, Ghiyasuddin Tughlaq, Alauddin Khilji. Question number 19 बताओ। तुगरिल बेग भी बोलते, बिल्कुल सर आप बोल दीजिए और मैं आपकी बात काटूं। बलबन ने विस्तार की नीति नहीं अपनाई थी, जबकि इल्तुतमिश ने अपने एरिया का एक्सपेंड किया, गयासुद्दीन तुगलक ने भी किया था, लेकिन ये उदार शासक था। उदार शासक और सबसे वृद्ध शासक, और सबसे वृद्ध शासक दोस्तों, वृद्ध शासक। ठीक है, अलाउद्दीन खिलजी तो था ही था। ठीक है, क्या होगा? बलबन, याद रखिएगा, क्या होगा? बलबन। ठीक है, दिल्ली सल्तनत के शासकों में किसका राज्यत्व का सिद्धांत प्रतिष्ठा, शक्ति और न्याय पर आधारित था? Iltutmish, Razia, Balban, Alauddin Khilji. Question number 20। चलिए बताइए, दिल्ली सल्तनत के शासकों में किसका राजत्व का सिद्धांत प्रतिष्ठा? अब ये मैं सोचना अलाउद्दीन खिलजी पढ़ रहे हैं या खिलजी डायनेस्टी पढ़ रहे हैं तो सब खिलजी ही होगा। मैंने भी कहा कुछ देर पहले ही, आपने बात माना ही नहीं, आपने बात माना ही नहीं। क्या होगा? बलबन, करेक्ट, बिल्कुल। क्या होगा? बलबन, जिसने राजत्व के सिद्धांत को अपनाया और रक्त और लौह नीति, रक्त और लौह नीति को अपनाया था, रक्त और लौह नीति को अपनाया था, याद रखिएगा, है ना। भारत में प्रथम मकबरा जो शुद्ध इस्लामी शैली में निर्मित हुआ था, बलबन का मकबरा, हुमायूं का मकबरा, ऐबक का मकबरा, अलाउद्दीन का मकबरा। क्वेश्चन नंबर 21। चलिए, हाँ जी, सजदा, पैबोस, नवरोज, सब। चलिए, शुद्ध इस्लामी शैली की बात करें तो बलबन का मकबरा। अरे कहां हुमायूं जा रहे हो, इतने मकबरे बने हैं, हुमायूं तो बेचारा बाद में आया, मतलब हुमायूं के पीछे पड़ गए। हाँ ये ठीक है, दिल्ली में है, और हुमायूं के मकबरे में भारतीय शैली मिश्रण है, इंडियन शैली भी है, इंडियन आर्किटेक्चर भी है। ये कह रहा है शुद्ध इस्लामी शैली की बात कर रहा है, सवाल पढ़ो ना, सवाल पढ़िए ना, शुद्ध इस्लामी शैली की बात कर रहा है, जबकि जितने भी मुगल काल के मकबरा है उसमें भारतीय शैली मिश्रण है, ये याद रखिएगा, भारतीय शैली मिश्रित है, इसीलिए गलती मत लगाना, ठीक है। निम्नलिखित सुल्तानों में से किसने गढ़ मुक्तेश्वर की मस्जिद की दीवारों पर अपने शिलालेख में खुद को खलीफा का सहायक कहा है? Alauddin Khilji, Balban, Jalaluddin Khilji, Mubarak Khilji. Question number 22 देख लो, हमें लग रहा है पहली बार पढ़ रहे होंगे सवाल ये सब, है ना। बताओ, अलाउद्दीन खिलजी, शिशिर गहने बलबन, मुबारक शाह, बलबन, स्किप। मजा आ रहा है तो लाइक वाइक तो ठोकाओ, ठोको। बलबन देखो भाई साहब, मुबारक खिलजी ने तो खुद को खलीफा माना था, खुद को ये क्या मान लिया था सर? खलीफा मान लिया था, खुद को खलीफा मान लिया, ये ये ऐसे गलत हो गया। और अलाउद्दीन खिलजी ने तो खलीफा से संबंध तोड़ लिया, क्योंकि धर्म और राजनीति को अलग कर लिया, रिलीजन और पॉलिटिक्स को अलग कर लिया। और भाई ये तो उदार शासक था, इसको कोई मतलब ही नहीं था, है ना। गढ़ मुक्तेश्वर कहां है दोस्तों? तो गढ़ मुक्तेश्वर की बात करें तो ये उत्तर प्रदेश में है।
कहां पे है? उत्तर प्रदेश में, याद रखिएगा। गढ़ मुक्तेश्वर कहां पे? उत्तर प्रदेश में, यूपी में है, ठीक है, याद रखना। आ जाओ आगे। बलबन की उपाधि जिल्ले इलाही का वास्तविक अर्थ क्या है दोस्तों? I am a God, मैं ईश्वर हूं, शैडो ऑफ गॉड, ईश्वर की छाया, heir to the entire empire, संपूर्ण साम्राज्य का उत्तराधिकारी या वर्ल्ड चैंपियन, विश्व विजेता। क्वेश्चन नंबर 23। चलो आ जाओ आगे, क्योंकि बलबन ने टाइटल लिया था ना जिल्ले इलाही, उसका शाब्दिक अर्थ क्या होता है? तो शाब्दिक अर्थ है दोस्तों ईश्वर की छाया। विश्व विजेता मतलब कौन पता है? जहांगीर। जहांगीर का शाब्दिक अर्थ है दोस्तों विश्व विजेता। कई बार पूछा है जहांगीर का शाब्दिक अर्थ शैडो ऑफ गॉड, यानी ईश्वर की छाया, ठीक है, ईश्वर की छाया, याद रखिएगा। अलाउद्दीन खिलजी की जीत को कालानुक्रमिक क्रम में अरेंज करिए। Arrange the victories of Alauddin Khilji in chronological order. Ranthambore, Gujarat, Chittor, Telangana, यानी वारंगल, तेलंगाना मतलब वारंगल। चलिए बताइए क्वेश्चन नंबर 24 बताओ। बीएससीडी, शिशिर जी कह रहे हैं बीएससीडी, स्वीटी भी कह रही है बीएससीडी। राम राम मंजू जी, आप लेट हो गई, अब तो चलने की बारी है। देखो सबसे पहले गुजरात जीता, ये तो फैक्ट है। अब गुजरात जीता तो ऑप्शन कहीं बी है क्या? है ही ना, केवल एक, एक ऑप्शन था, निकाल लेते। ये तो सोचने वाली बात थी, पहले तो गुजरात जीता ही है। कब जीता सर? गुजरात 1299 ईस्वी में शासक बनने के बाद। रणथम और पहला सैन्य आक्रमण था। रणथंभौर 1301, चौहान वंश का शासन था उस पर। चित्तौड़ 1303 और वारंगल 1308। ठीक है, आपके सामने याद रखिएगा। मोहम्मद गोरी की जीत के बाद भारत में जारी किए गए सिक्कों में किस नाम का इस्तेमाल किया गया था? श्री मुइजुद्दीन मोहम्मद, श्री मोहम्मद सैम, श्री इब्न सैम, श्री मोहम्मद मुइजुद्दीन। क्वेश्चन नंबर 25, 25। चलिए क्वेश्चन नंबर 25, क्या होगा? तो मोहम्मद गोरी जब जीता था तब आपको पता ही है कि मोहम्मद गोरी की जीत में एक सिक्का जारी किया था जिसमें लक्ष्मी जी की आकृति बनी थी, है ना, लक्ष्मी जी की आकृति बनी थी। तो लक्ष्मी जी की जब आकृति बनी थी तो उसमें लिखा गया था Mohammad Sam, Shri Mohammad Sam, option number B, Shri Mohammad Sam. दोस्तों भारत में गोरी के कमांडो द्वारा भारत में जारी किए अधिकांश सिक्कों में श्री मोहम्मद सैम किस भाषा में दोस्तों? देवनागरी भाषा में उत्कीर्ण पाए जाते हैं। पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गोरी का एक संयुक्त सिक्का भी है जिसमें एक तरफ पृथ्वीराज घोड़े पर दिखाया गया और दूसरी तरफ श्री मोहम्मद सैम का उल्लेख है, याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट, दिल्ली सल्तनत काल में निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र संस्कृत शिक्षा के महान केंद्र के रूप में विकसित हुआ है? Which of the following regions developed as a great center of Sanskrit learning during the Delhi Sultanate period? Question number 26। चलिए क्या होगा? प्रयाग, गुजरात, अरे सब कह रहे हैं गुजरात, प्रयाग। क्या सोच रहे हो, क्या हो सकता है? अरे भैया गुजरात, ऋषभ इज करेक्ट, सही है ब्रो, बहुत बढ़िया सर, ठीक है। अब ये देखो आपके सामने, गुजरात संस्कृत सीखने के एक महान केंद्र के रूप में विकसित हुआ, जबकि मिथिला बिहार न्यायिक शिक्षा के लिए प्रसिद्ध हो गया। विक्रमशिला तर्क के अध्ययन के केंद्र के रूप में विकसित हुआ है, है ना। बात आ रही समझ में? तो ये सब सवाल आपके पेपर में देखने को मिलेंगे हंड्रेड परसेंट। बक आप खाली ऋषभ का नाम लेते हैं, बक मतलब क्या होता है यार, हमें बताओ जरा सा। स्वीटी जी कह रही है बक खाली ऋषभ का नाम लेते हैं, बक मतलब क्या होता है? बक मतलब ये कौन सा लैंग्वेज है भाई? देखिए विकास जी भी जवाब देते हैं ना, विकास जी। डैश के बीच अवधि दिल्ली सल्तनत की अवधि के रूप में जाना जाता है दोस्तों। 1206 से 1290, 1206 से 1857, 1206 से 1526, 1206 से 1320, क्वेश्चन नंबर 27। चलिए विकास जी 1206 से 1526, ऋषभ 1206 से 1526, पवन जी सी सी सी। देखो कई लोग ना 1206 से 1290 लगा रहे हैं, ये केवल और केवल गुलाम वंश है, ये केवल और केवल गुलाम वंश है, याद रखिएगा। जबकि यहां पूरे दिल्ली सल्तनत की बात की गई है, पूरे दिल्ली सल्तनत की बात की गई है 1206 से 1526 हो।
है ना। अगर सेंचुरी की बात करें तो क्या निकल कर आएगा sir? Thirteenth century to sixteenth century, क्योंकि शताब्दी में हम आगे बढ़ते हैं, सौ साल जोड़ते हैं ना। दिल्ली सल्तनत के प्रशासन के संदर्भ में कौन राज्य पत्राचार विभाग था? दीवाने अर्ज, दीवाने खैरात, दीवाने रिसालत, दीवाने इंसा। क्वेश्चन नंबर 28। चलिए बताओ क्या होगा। In the context of the administration of the Delhi Sultanate, which of the following was the state correspondence department? Question number 28। बताइए क्या होगा, क्या होगा? दीवाने इंसा, ये सैन्य विभाग है, पढ़ा चुके हैं, जो बलबन ने शुरू किया था। दीवाने खैरात दान विभाग है, डोनेशन डिपार्टमेंट, जो फिरोज शाह तुगलक ने शुरू किया था, एफएसटी ने शुरू किया था। ऐसे निकाल लेते आप दीवाने इंसा, है ना। दीवाने विजारत वजीर की अध्यक्षता में राजस्व और वित्त विभाग, दीवाने अर्ज सैन्य विभाग, दीवाने इंसा शाही पत्र व्यवहार का विभाग, दीवाने रिसालत धार्मिक विभाग, दीवाने बंदगान दासों का विभाग, दीवाने खैरात दान विभाग, दीवाने मुस्तखराज बकाया वसूल करने के लिए अलाउद्दीन खिलजी ने बनाया था दीवाने को ही कृषि विभाग। बताओ इससे ज्यादा बाहर आता है क्या, बताओ, है ना। तो ये पूरा का पूरा स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इससे बाहर क्वेश्चन आपके नहीं बनते हैं, ठीक है। रिसालत और रियासत में क्या अंतर है? रिसालत मतलब हो गया धार्मिक और रियासत मतलब क्या हो गया आपका राजस्व विभाग, है ना, कॉमर्स डिपार्टमेंट। चंगेज खान का मूल नाम क्या था? The original name of Genghis Khan, Khasul Khan, Esgui, Temuchin, Ogedei. Question number 29। चलिए तो क्या है चंगेज खान का नाम? तेमुचिन या तेमुजीन या तेमुजीन। तो चंगेज खान मंगोल शासक जिसने मंगोल साम्राज्य विस्तार में प्रमुख भूमिका निभाई, जिसका नाम तेमुजीन या तेमुचिन था, तेमुजीन या तेमुचिन था, याद रखिएगा, ठीक है। इल्तुतमिश ने बिहार में अपना प्रथम सूबेदार किसे नियुक्त किया था? क्वेश्चन नंबर 30, आज का अंतिम सवाल। एवाज, नसरुद्दीन महमूद, अली मर्दान, मलिक जानी। क्वेश्चन नंबर 30, क्वेश्चन नंबर 30। चलिए तो दोस्तों क्या होगा, मलिक जानी को बिहार में अपना प्रथम सूबेदार नियुक्त किया था। ठीक है, तो यह था आज का सेशन, उम्मीद करते हैं समझ में आएगा, मजा आया होगा। देखो इल्तुतमिश ने बिहार शरीफ और बाढ़ जो पटना के पास है अधिकार कर राजमहल की पहाड़ियों में तेलियागढ़ी के समीप हिसामुद्दीन एवाज को पराजित किया और फिर मालिक जानी को बिहार का सूबेदार नियुक्त किया दोस्तों। ठीक है, तो ये था आज का सेशन। कैसा लगा session, how was the session, मजा आया? काफी कुछ नए सवाल देखे होंगे आप, है ना। याद रखिएगा कि मंडे से क्लास के शेड्यूल चेंज होंगी। अब क्लास इस चैनल पे नहीं, Unacademy SSC लाइव चैनल पे होगा जो डिस्क्रिप्शन में लगा हुआ है। इन्फॉर्म कर दिया जाएगा आपको बीच में ही, ठीक है। शाम को चार बजे भी क्लास लगती है वाईफाई स्टडी पे और पांच बजकर पंद्रह मिनट पे स्पेशल क्लास। ठीक है दोस्तों, सेशन अच्छा लगा हो तो लाइक वाइक करके जाइयो। और बारह जनवरी से जो बैच शुरू हो रहा है मित्र, आप जुड़ सकते हो हमारे साथ SSC के Lakshya Batch में, ठीक है, जिसमें से तेईस परसेंट का फायदा उठाइए और डिटेल पढ़िए। एक बार इस तरीके से पढ़ लोगे थ्योरी ना, तो ये ऐसे क्वेश्चन में आपको गलती होने की संभावना बहुत कम रहेगी। ठीक है दोस्तों, जिसमें Lakshya Batch शुरू हुआ ही है बाईस तारीख से, कंटिन्यू चलेगा। और एमटीएस अब शुरू हो गया पांच जनवरी से, अब यहां भी अपने आप को एनरोल कर सकते हो। सफलता बैच चल रहा है, SSC प्रीलिम्स मींस नई वैकेंसी आने वाली है, तो आप एनरोल करिए अभी अपने आप को, है ना, और टेस्ट दे सकते हो दोस्तों। CHSL tier one, tier two, group D, MTS और नोट्स चाहिए अगर SSC का तो आप बिल्कुल चैप्टर वाइज यहां से निकाल सकते हो। चार स्टेप है डाउनलोड करने के। और अपने आप को अगर आंकना चाहते हो तो शाम पांच बजकर पंद्रह मिनट पे आइए स्पेशल क्लास में दोस्तों, ठीक है। अपने डाउट भी पूछ सकता हूँ Unacademy पे, आज का डाउट में। सेशन अच्छा लगा होगा तो लाइक करिएगा। मिलते हैं फिर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। थैंक यू, शुक्रिया, जय हिंद, जय भारत।